आप चाहते हैं कि आप अपने नंबर को कैसे इंक्रीज करें तो यहाँ पर आप टेस्ट दे सकते हैं और इसके लिए टेस्ट बुक सीरीज आपने देखा होगा बहुत ही अच्छी है। यहाँ देखेंगे कि यू पी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं हेड ऑपरेटर, उसके बाद इंडिया के किसी भी एग्जाम यू पी लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, बैंक की तैयारी कर रहे हैं, उसके बाद C U E T, Delhi police, S S C, C G L, M T S, R R B, उसके बाद N T P C, I C R, यानी इंडिया के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप टेस्ट बुक का टेस्ट ईजिली लगा सकते हैं। और अगर यहाँ पर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं तो यहाँ आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलने वाला है। यानी यहाँ पर आप क्या करेंगे, R G two seven four N जैसे ही अप्लाई करेंगे आपको इंस्टेंट टेन से फिफ्टीन परसेंट का लगभग, यानी दस से पंद्रह परसेंट का आपको तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पर तुरंत आप यूज करेंगे, तुरंत ये सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, कूपन कोड भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से जाकर आप इसे परचेज कर सकते हैं।
की तरफ से फाइनली नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। फुल नोटिफिकेशन मैं वीडियो इसलिए नहीं बना रहा था क्योंकि यहाँ पर नोटिफिकेशन में आप देखेंगे थोड़े से syllabus वगैरह में बदलाव किए गए हैं। इसके बारे में इंटरनेट पर मैंने बहुत research की, कुछ नहीं मिला, तो आज इसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, आप जाकर बिल्कुल अप्लाई कर दीजिएगा चौदह अगस्त के पहले, नहीं तो उसके बाद नहीं अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे सैंतीस पोस्ट जो भी थी वो पहले की तरह वो यहाँ पर सैंतीस पोस्ट डिटेल नोटिफिकेशन में भी इन्होंने बताई है। इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। आपको क्या करना है, आपको I T B P की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, वहां पर जाकर इस फॉर्म को अप्लाई कर देना है। एज लिमिट यहां पर इन्होंने वही रखी है। आप देखेंगे लेवल जो है सेवन की vacancy है। उसके बाद एज लिमिट बीस से पच्चीस साल यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद इन्होंने बताया हुआ है कि और कैंडिडेट जो S C S T category के हैं उनके लिए थोड़ी सी छूट यहाँ पर मिलने वाली है, पाँच साल, तीन साल, उसके बाद छः साल, आठ साल। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से उन्होंने बताया है। सिविलियन जनरल गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए भी यहाँ पर कुछ छूट रखी गई है। यहाँ आप देख सकते हैं इन्होंने पूरा डिटेल नोटिफिकेशन में सारा कुछ बताया हुआ है, सब कुछ एक एक डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर फिजिकल के बारे में दोस्तों यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिएगा। एक सत्तर आप मेल कैंडिडेट है तो आपके पास इतनी हाइट होनी चाहिए, फीमेल के लिए एक सत्तावन यानी जो S S C G D में मांगी जाती है वही हाइट आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद अस्सी से पचासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए ओनली मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल के लिए मतलब एलिजिबल नहीं होता है। उसके बाद एक सत्तर यानी आप ध्यान से देखिएगा, अगर आप वन सेवेंटी है उससे ज़्यादा ही है तभी आप अप्लाई करिएगा, क्योंकि कारण क्या है उसमें थोड़ा बहुत वेरिएशन रहता है। तो यहाँ अगर आपके एक सत्तर भी है तो आप अप्लाई कर दीजिएगा। हो सकता है मैं भी इस इसमें जी डी वगैरह में तो बहुत दबा के नापते हैं, क्योंकि जो कैंडिडेट थे आर्मी वगैरह में मतलब जो तैयारी कर रहे हैं वो बताते हैं कि ऐसे ही है। बाकी ये जूनियर इंजीनियर की vacancy है तो इसमें जो है हो सकता है चीज़ों को ठीक से करें। यहाँ पर आप देखेंगे अगर पहाड़ी एरिया से आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर एक पैंसठ, एक पचपन, अस्सी से पचासी आपका वही चेस्ट होना चाहिए। ये पूरा इन्होंने मांगा है। एस टी कैंडिडेट है ओवरऑल इंडिया कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो एक बासठ दशमलव पाँच है, तो बिल्कुल यहाँ पर कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आप देख सकते हैं आई साइट आपका छः बटा छः, उसके बाद छः बटा नौ होना चाहिए, तभी यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, वरना आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। टैटू के लिए इन्होंने बताया है कि आपके पास टैटू वगैरह भी मतलब यहाँ कहाँ होना चाहिए कहाँ नहीं होना चाहिए। यहाँ देखेंगे size must be less than one fourth of particular part of elbow of hand, यानी टैटू आपका जहाँ होना चाहिए आप देख लीजिएगा। इन्होंने बताया हुआ है कि भाई अगर आपने टैटू वगैरह ऐसा कुछ बनवाया है तो यहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है आगे चल के। सिलेक्शन प्रोसेस की इन्होंने बात बताई हुई है। Admit card candidate will be issued online, आपका एडमिट कार्ड आएगा। उसके बाद रिक्रूटमेंट टेस्ट होगा। उसके बाद candidate candidate who have issued online admit card will remain provisionally till the finally selected and the submit all related document verification in original and precise format at the stage of verification of original document। उसके बाद बी इन्होंने कहा है candidate are required to the bring a clear and legible print out of, मतलब इस एप्लीकेशन जो आप करेंगे इसमें जो है आपका प्रिंट आउट रखना होगा, यानी आपको उसमें लगेगा। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म एडमिट कार्ड भी लगेगा। उसके बाद will not permitted to the venue physical, अगर आपके पास ये नहीं है तो ये जो है आपको आगे प्रोसेस में नहीं भाग लेने देंगे। यहाँ पर आप रेस देख लीजिएगा तो बहुत ही सिंपल रेस है। सौ मीटर आपको सोलह मिनट में करनी है। उसके बाद सोलह सोलह मिनट सोलह मतलब सोलह मीटर सौ मीटर जो है सात मिनट के अंदर विद इन आप कंप्लीट कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। उसी तरीके से फीमेल का आप देखेंगे तो सौ मीटर रेस लगानी है अट्ठारह सेकंड के अंदर। उसके बाद आठ सौ है मीटर, उसके बाद चार पैंतालीस में आपको इतने देर में आपको क्या करना होगा, रेस को कंप्लीट करना होगा। अगर मतलब इससे कम में करते हैं तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ आप देखेंगे फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में इन्होंने बताया हुआ है कि हाइट चेस्ट वगैरह, उसके बाद आपका मेजर किया जाएगा। फेज टू में इन्होंने बताया हुआ है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये सारी चीज़ें आपके होने के बाद फेज वन में, उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको एग्जाम देना होगा। यहाँ पर एग्जाम के बारे में इन्होंने बताया है, एग्जाम का syllabus वगैरह भी इन्होंने बता दिया है। फेज टू में आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर एग्जामिनेशन का syllabus इन्होंने बता दिया है। पिछली बार क्या था, पिछली बार मतलब ढाई सौ नंबर का पेपर था, ऐसा कुछ सुनने में आ रहा था, लेकिन इसका जो है डिटेल के बारे में जानकारी नहीं मिली थी कि क्या था कैसा था। इंटरनेट के बारे में भी मैंने देखा था, काफ़ी research की तो वहाँ नहीं मिला। यहाँ syllabus इन्होंने थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है, अगर पिछली बार की अपेक्षा देखें अगर वही रहा होगा तो। यहाँ देखेंगे एक सौ साठ क्वेश्चन आपके टेक्निकल के होने वाले हैं, सिविल स्ट्रक्चर के, उसके बाद बाई लैंग्वेज होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे। उसके बाद आपका जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग रहेगा, उसके बाद जी के रहेगा, उसके बाद यहाँ आप देखेंगे ये दोनों सब्जेक्ट मतलब रहने वाले हैं, जनरल इंटेलिजेंस, उसके बाद जनरल अवेयरनेस, उसके बाद रीजनिंग, यानी आपका जी जी मतलब रीजनिंग रहेगा, उसके बाद जी के मिक्स रहेगा, चालीस नंबर का रहेगा और चालीस क्वेश्चन मतलब चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर का, और एक सौ साठ क्वेश्चन एक सौ साठ नंबर का रहेगा। तीन घंटे का टाइम मिलेगा, दो सौ नंबर का ये आपका पेपर होने वाला है, यानी एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होने वाला है। उसके बाद इन्होंने कहा आंसर की of question paper will be uploaded I T B P की वेबसाइट पर आपको अपलोड कर दिया जाएगा रिटन एग्जाम कंप्लीट होने के बाद। उसके बाद candidate are not permitted to mobile phone, यानी यहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन वगैरह जैसा कि अलाउ नहीं है तो वहाँ आपको नहीं ले जाना होगा। उसके बाद इन्होंने बताया merit list after completion of written examination, merit list in each category U R S C S T मतलब अलग अलग कट ऑफ बनेगी। Service man will be down basis of, इसी तरीके से आपके कट ऑफ बनने वाला है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, यानी आपका जो भी शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे उनका वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होने वाला है। उसके बाद तब जो है फाइनली आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। सेकंड में आप देखेंगे इन्होंने कहा the candidate will be shortlisted in the order of merit in each category to the verification of original document, यानी सब कुछ आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है। यहाँ पर इन्होंने देखिए बताया हुआ है कि एजुकेशन सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपने डिग्री लिया है, मैंने पहले ही बताया था कि अगर आपने डिग्री के लिए मतलब अगर आपने बीटेक किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने कहा है डिग्री या डिप्लोमा, तो अगर आपने बीटेक किया है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। उसके बाद यहाँ पर date of birth high school के मार्कशीट से यहाँ पर होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ बताया यस मतलब S C S T candidate है तो यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह मतलब लगेगा। अगर आप ई डब्ल्यू एस है तो यहाँ पर ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको बनवाना पड़ेगा, उनके सामने देना पड़ेगा। डिटेल एग्जामिनेशन मेडिकल के बारे में इन्होंने बताया है कि यहाँ पर इस तरीके से इसका एग्जामिनेशन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरीके से यहाँ पर एस एस बी का इंटरव्यू जिस तरीके से एस एस बी का होता है। यहाँ पर रिव्यू मेडिकल, उसके बाद अगर आपको कोई दिक्कत वगैरह होती है तो आपको रिव्यू करके मेडिकल भी दिया जाएगा, दोबारा भी मतलब जो है री मेडिकल भी ले सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने सारे प्रोसेस को बताया है। मैंने पहले ही बताया था अगर अगर आपने बी बी टेक किया है तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर आप फ़ोन नंबर देख सकते हैं और ईमेल, अगर आपको कोई भी दिक्कत कोई परेशानी होती है तो यहाँ पर आप जाकर मेल कर सकते हैं या इन्हें कॉल करके इनसे कोई भी चीज़ जो है अपनी जानकारी ले सकते हैं, पूछ सकते हैं। उसके बाद फॉर्म सर्टिफिकेट, अगर आप मतलब ओ बी सी वगैरह हैं, एस सी एस टी हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं इस फॉर्मेट में आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ नीचे, यहाँ आप देख सकते हैं इस तरीके से इन्होंने बताया हुआ है कि यहाँ पर किस तरीके से आपके सर्टिफिकेट वगैरह होना चाहिए, किस फॉर्मेट में। बाकी इसका डिटेल नोटिफिकेशन आपको I T B P के ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल ही जाएगा। यहाँ मैं केवल आपको मेन मेन चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ, syllabus वगैरह, जैसे कि यहाँ पर बी बी टेक है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। डिप्लोमा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन और भी जो vacancy है वहाँ पर उन्होंने क्लियरली बता दिया होता है कि यहाँ पर हायर डिग्री नहीं अलाउ है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है दोस्त कि यहाँ पर अगर आपके पास हायर डिग्री है तो बिल्कुल अलाउ आप हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा एक लाइक शेयर जरूर करिएगा। अगर कोई जानकारी चाहिए तो comment करके पूछ सकते हैं। Okay, thank you.